Hello everyone, welcome to Shine Academy. तो आज के वीडियो में मैं आपको exercise 14.3 जो कि class 10 की है उसका सॉल्यूशन कराने वाला हूं। अगर आपने Statistics के पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है जो कि आपको एक बार जरूर देख लेनी चाहिए, जिससे कि आपका Statistics बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। रही बात आज के वीडियो की, तो आज के वीडियो को अच्छी तरीके से समझने के लिए आपको पिछला वीडियो जरूर देखना पड़ेगा, जिसमें मैंने Mean of Grouped Data कैसे निकालते हैं ये बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया था। Mean of Grouped Data का वीडियो आई बटन पर आ रहा है, जल्दी से जाके उस वाले वीडियो को देख लीजिए। मेरी गारंटी है कि आज वाले सवाल आपसे खुद ही खुद अपने आप हो जाएंगे, बट फिर भी आपको डाउट आता है तो आज मैं आपके लिए सारे सवालों का सॉल्यूशन लेके आया हूँ। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन ट्राई करते हैं। इसमें हमको ये जो गिवन डाटा है इसका मीडियन, मीन और मोड तीनों चीजें बतानी है। और ये जो डाटा है वो क्या बोल रहा है कि ये जो 68 कंज्यूमर्स हैं उनका मंथली बिजली का जो कंजप्शन है, इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन, वो हमको दिया हुआ है। बता रहा है कि 65 से 85 यूनिट चार लोगों की बनती है, 85 से 105 की यूनिट पांच लोगों की बनती है। इस तरीके से पूरा डाटा आपके सामने। तो सबसे पहले हम मीडियन निकालने के लिए ट्राई करते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मीडियन किस तरीके से निकाला जाता है, और उसके लिए आपको पता है कि हमको सी एफ फाइंड करना पड़ेगा। सी एफ से हम एन की वैल्यू लेके आते हैं, तो ये चार है तो ये सी एफ हो जाएगा चार, चार और पाँच नौ, नौ और तेरह ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और बीस फोर्टी टू, और चौदह हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, और एट यानी कि सिक्सटी फोर, और फोर यानी कि सिक्सटी एट। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि एन की वैल्यू कितनी आ चुकी है, सिक्सटी एट। अब अगर आपको पिछला वीडियो अच्छे से पता है या फिर आपको मीडियन का फॉर्मूला याद है, तो मीडियन क्या होता था, L plus N by two minus C F upon F multiplied by H. अब यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपनी मीडियन क्लास फाइंड करनी पड़ेगी। देखिए अगर एन सिक्सटी टू है तो एन बाय टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी फोर। थर्टी फोर इसका मतलब जो मीडियन है वो इस क्लास से तो ऊपर आएगा क्योंकि ट्वेंटी टू से ज़्यादा है और इससे पहले है, यानी कि ये जो है वो हमारी मीडियन क्लास हो चुकी है। तो इसका मतलब मीडियन क्लास की वैल्यू कितनी हो गई, एम सी बराबर वन ट्वेंटी फाइव से वन फोर्टी फाइव। और जैसे ही हमें मीडियन क्लास मिलती है तो बहुत सारी चीज़ें हमको मिल जाती हैं, यानी कि lower limit of median class कितनी है, वन ट्वेंटी फाइव, इसी को हम एल बोलते हैं, और एच कितना है आप देख रहे हैं ट्वेंटी, क्योंकि क्लास का साइज कितने का है, बीस का। गैप आप देख सकते हैं वन ट्वेंटी फाइव से वन फोर्टी में बीस का गैप आ रहा है, जो कि क्लास साइज हो जाता है एच। अब बात करते हैं सी एफ और एफ। तो सी एफ आपको पता है कि क्लास जो है मीडियन वाली, उससे पहले की जो फ्रीक्वेंसी कम्युलेटिव वाली होती है उसको सी एफ में हम ले लेते हैं, तो वो आ गया ट्वेंटी टू, और फ्रीक्वेंसी हमको इसी क्लास की लेनी है, वो आपको दिख रही है कितनी है, ट्वेंटी। सारी वैल्यूज को फटाफट से यहाँ पे पुट कर देते हैं। तो एल की वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव है, तो one twenty five plus N by two यानी कि थर्टी फोर माइनस सी एफ यानी कि ट्वेंटी टू अपॉन एफ यानी कि ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि ट्वेंटी। आप देख सकते हैं ट्वेंटी से ट्वेंटी कट जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव ये कितना आ गया ट्वेल्व, तो यहाँ पे मीडियन की वैल्यू आप देख सकते हैं 137 आ चुकी है। तो इस तरीके से तो हमने निकाल लिया मीडियन। आइए फटाफट से हम मोड की बात करते हैं। मोड के लिए आपको पता है कि हमको मॉडल क्लास निकालनी पड़ेगी और आप देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आ रही है। सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी यहाँ पे है तो ये हमारी क्या हो गई मॉडल क्लास, और इस वाली फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोल देते हैं एफ वन। ये भी मैं आपको ग्रुप डाटा के मोड में बता चुका हूँ। इससे बाद वाली फ्रीक्वेंसी को हम बोलते हैं एफ टू और इससे पहले वाली को बोलते हैं एफ वन। मोड का जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था वो क्या था, mode equal to L plus A upon A plus B multiplied by H, जहां पे ए क्या है जो हमारा एफ वन और अच्छा यहाँ पे मैंने एफ वन लिख दिया, ये एफ जीरो आएगा। जो हमारा एफ वन और एफ जीरो का गैप है उसको हम ए बोलते हैं। तो ये मुझे दिख रहा है सात का गैप, ये हो गया ए, और इन दोनों का गैप इसको हम बोलते हैं बी, ये मुझे दिख रहा है छह का, तो इसको मैंने लिख दिया बी। और मॉडल क्लास हम पता कर चुके हैं, तो एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी 125, क्योंकि लोअर लिमिट है 125। तो फटाफट से सारी वैल्यूज को लिख देते हैं। एच बराबर कितना आएगा 20, क्योंकि क्लास में साइज जो है वो अभी भी 20 का ही है। तो ये कितना आ गया 125 प्लस ए यानी कि 7 अपॉन 7 प्लस बी यानी कि 6, तो ये आ गया 7 upon seven plus six multiplied by H यानी कि 20। ये कितना आ चुका है 125 plus seven into twenty upon thirteen. तो इसको हम सेवन इंटू ट्वेंटी की जगह क्या लिख सकते हैं 140, इसको लिख दिया 140। 140 बाय थर्टीन को हम फटाफट से डिवाइड देके निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप 13 से जब डिवाइड करोगे तो 1 टाइम्स आएगा 13, अब यहाँ पे आएगा 1 0। अब टेन जो है वो 13 से जाएगा नहीं तो हमको 0 लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे 0 लेंगे तो ये 0 0 आएगा, वापस से नीचे कितना आ जाएगा 10, और अब पॉइंट लेना शुरू कर देंगे। अब यहाँ पे हम एक 0 लगा सकते हैं, तो 13 सेवन जो होता है 91, अब यहाँ पे बच गया 9 0, और 13 सेवन जो 91 है तो 13 सिक्स जो हो जाएगा 78, और दो डिजिट तक ही हमको लेना है, डिवाइड तो और आगे जा सकता है। तो ये कितना आ गया 125 plus ten point seven six which is equal to one thirty five point seven six. ये हमारा क्या हो चुका है मोड ऑफ द डाटा. तो इस तरीके से हमने मोड निकाल दिया है। अब हम मीन और निकाल लेते हैं क्योंकि सवाल में हमको तीनों ही चीज निकालनी थी। मीन के लिए आपको पता है कि हमको क्लास मार्क बनाना पड़ता है, जिसको कि हम लोग क्या बोल देते हैं एक्स आई, जो कि मैं आपको पिछले वीडियोस में बता चुका हूं कैसे निकालते हैं। इन दोनों के बीच वाली वैल्यू तो यहाँ पे हो जाएगी 75, इन दोनों के बीच वाली 95, और अब 20 के गैप में चलता जाएगा तो ये हो जाएगा 115, ये हो जाएगा 135, ये हो जाएगा 155, ये हो जाएगा 175 और ये हो जाएगा 195।
अब आपको पता है कि मीन निकालने के लिए हमको सूटेबल मेथड चूज करना पड़ता है, और यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि एक्स आई की वैल्यू काफ़ी बड़ी है और मुझे दिख रहा है कि एक कॉमन फैक्टर भी मुझे मिल सकता है अगर मैं कौन सा मेथड लगा दूं, स्टेप डेविएशन। तो स्टेप डेविएशन में आपको पता है क्या करते हैं, यू आई बराबर X I minus A upon H, और ये ए और एच हम अपनी मर्जी से लेते हैं। तो ए मेरा मन कर रहा है कि बीच वाली वैल्यू इसको ले लेता हूँ, ये हो गया ए, और एच आप देखिए कि जब मैं इनको माइनस करूंगा तो 20-20 के गैप आएंगे। यहाँ पर आप देखो 20 का गैप, यहाँ पर भी 20 का गैप, इसीलिए एच की वैल्यू मुझे क्या ले लेनी चाहिए, ए बराबर मैंने ले लिया है 135 और एच बराबर मैं लेना चाहूँगा 2020। आइए चेक करते हैं क्या फ़ायदा बन रहा है। तो जब आप एक्स आई की वैल्यू यहाँ पे 75 पुट करोगे और उसमें से 135 माइनस करोगे तो आएगा माइनस का 60 और डिवाइड बाय 20 करोगे तो माइनस का 3। इसी तरीके से यहाँ पे पुट करोगे 95 और 135 माइनस करोगे तो आएगा माइनस का 40 और डिवाइड बाय 20 करोगे तो माइनस का 2, फिर माइनस का 1, फिर 0, फिर 1, फिर 2, फिर 3। यही फायदा है कि अगर आप स्टेप डेविएशन से करते हो तो कैलकुलेशन बहुत सिंपल हो जाती है। अब आपको पता है कि आपको यू आई एफ आई भी निकालना पड़ेगा, तो उसको भी हम निकाल लेते हैं यहाँ पर। और यू आई एफ आई कितना आएगा, चार इंटू माइनस तीन यानी कि बारह माइनस का, माइनस दो इंटू पाँच यानी कि माइनस का दस, माइनस वन इंटू तेरह यानी कि माइनस का तेरह, जीरो इंटू बीस यानी कि जीरो, वन इंटू फोर्टीन यानी कि फोर्टीन, टू इंटू एट यानी कि सिक्सटीन और फोर इंटू थ्री यानी कि ट्वेल्व। नेक्स्ट, अगर आपने ग्रुप डाटा का मीन निकालना मेरे वीडियो से सीखा है तो आपको पता होगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। पहले हमको नकली वाला मीन निकालना पड़ेगा, फिर हम असली वाला निकाल लेंगे। नकली वाला कैसे निकालते हैं, sigma F I U I upon sigma F I. Sigma F I आपको पता होना चाहिए कितना है। क्वेश्चन में हमको 68 लोगों का डाटा गिवन था, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, सिग्मा एफ आई। तो सिग्मा एफ आई 68 मैंने लिख दिया और यहाँ पर sigma F I U I कितना आ रहा है फटाफट से निकाल लेते हैं। देखिए प्लस बारह से माइनस बारह मुझे कटता दिख रहा है, माइनस तेरह से प्लस चौदह में प्लस वन बचेगा और सोलह और एक सत्रह, सत्रह में से गए दस, तो यहाँ पर हमारे पास sigma F I U I आता हुआ दिख गया। सोलह सत्रह में से दस गए थे तो बचा सात, तो यहाँ पे आ गया सात। अब इस वैल्यू को हम यहाँ पे रखेंगे। नकली बार से असली पे जाने के लिए क्या करते हैं, एक्स एन बार जो एक्स आई के साथ किया उसका उल्टा यहाँ पे कर दो, तो एच मल्टीप्लाई में करेंगे फिर प्लस ए। अब यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट कर देते हैं तो ये कितना आएगा, एक्स एन बार यानी कि seven upon sixty eight multiplied by H यानी कि ट्वेंटी प्लस ए, ए की वैल्यू हमने कितनी ली हुई है वन थर्टी फाइव।
अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो ये इससे कटेगा दस बार और यहाँ पे आ जाएगा थर्टी फोर, और इसको आप लगभग लगभग थर्टी फाइव मान लेंगे तो ये पाँच बार कट जाएगा और ऊपर आ जाएगा टू, तो ये जो वैल्यू है वो अप्रोक्सीमेटली वन थर्टी सेवन के करीब आ जाएगी। वन थर्टी सेवन से थोड़ी सी कम आएगी, बट हम अप्रोक्सीमेटली इतना लिख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस सवाल में हमारे पास मीन, मीडियन और मोड तीनों ही वैल्यूज हमने निकाल दी हैं और ये हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर वन। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में आप देख सकते हैं कि हमको इस तरीके से ये जो डिस्ट्रीब्यूशन दिया है इसका मीन गिवन है 28.5 और हमको एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है। हमको ये भी गिवन है कि टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी है 60। तो फटाफट से हमने टेबल बना ली। अब यहाँ से आप देखिए कि ये तो हमारी हो गई 60 जो है टोटल फ्रीक्वेंसी। अगर हम सी एफ की बात करें, क्योंकि हमको मीडियन गिवन है तो सी एफ निकालना पड़ेगा, वो कितना हो जाएगा फाइव। नेक्स्ट क्लास ऐड करेंगे फाइव प्लस एक्स, फिर नेक्स्ट क्लास ऐड करेंगे तो five plus x plus twenty, तो ट्वेंटी और फाइव जुड़ जाएंगे ट्वेंटी फाइव के साथ और एक्स ऐसा ही रह जाएगा। फिर ट्वेंटी फाइव में फिफ्टीन जुड़ जाएगा तो फोर्टी प्लस एक्स आ जाएगा, और अब फोर्टी प्लस एक्स पहले से था और प्लस वाई नया आ गया है। फिर उसके बाद पाँच और जुड़ गया तो ये आ गया forty five plus x plus y, और ये हमारे पास टोटल जो है वो सिक्सटी है। इसका मतलब forty five plus x plus y की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, सिक्स जीरो सिक्सटी के बराबर। तो यहाँ से आप बता सकते हैं कि एक्स प्लस वाई कितना आ चुका है, सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी है, वन फाइव फिफ्टीन। ये हमारी इक्वेशन वन हो गई। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो वेरिएबल हैं, एक एक्स और एक वाई, तो दो वेरिएबल को सॉल्व करने के लिए दो इक्वेशन चाहिए होती है। तो हमको इस सवाल में एक और चीज गिवन थी जो कि था मीडियन, और वो कितना गिवन है ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव। तो मीडियन मुझे इस वाले डाटा का पता है कितना है ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, ये हमको गिवन था। अब आप बताओ कि ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव अगर मीडियन है तो वो इस वाली क्लास में ही आएगा, तो ये मेरी मीडियन क्लास हो गई। तो मेरे को पता है कि मेरी मीडियन क्लास कितनी है, ट्वेंटी से थर्टी, ट्वेंटी से थर्टी। तो यहाँ से मैं मीडियन क्लास से काफ़ी चीज़ें बता सकता हूँ, जैसे कि मेरे एल की वैल्यू हो गई ट्वेंटी, और जो एच क्लास साइज है मुझे दिख रहा है दस के गैप में है, तो एच बराबर दस हो गया। अब मैं बात करूंगा एन की, तो एन मुझे सवाल में गिवन है सिक्सटी, तो एन बाई टू कितना हो जाएगा सिक्सटी बाई टू यानी कि थर्टी। और मीडियन क्लास अगर मुझे गिवन रहती है तो उस क्लास की फ्रीक्वेंसी को मैं मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी मानता हूं, तो ये मेरे पास है ट्वेंटी, और सी एफ उससे पहले वाली क्लास होती है जो उसकी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है, तो ये हो जाएगी सी एफ यानी कि फाइव प्लस एक्स। सारी वैल्यूज को मीडियन के फॉर्मूले में पुट कर दूंगा, क्योंकि मुझे पता है मीडियन का फॉर्मूला क्या होता था। मीडियन का फॉर्मूला होता था L plus N by two minus C F upon F multiplied by H, this is equal to twenty eight point five हमको गिवन है। फटाफट से सारी वैल्यूज पुट कर दो, यानी कि twenty plus N by two कितना है थर्टी माइनस सी एफ कितना है फाइव प्लस एक्स, तो ब्रैकेट लगा के हमने लिख दिया फाइव प्लस एक्स, और एफ कितना है two zero twenty multiplied by H कितना है one zero ten, this is equal to twenty eight point five. ये जो ट्वेंटी है वो उधर चले जाएगा, तो आप देखो ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव में से ट्वेंटी माइनस हो जाएगा और यहाँ पे जीरो से ये जीरो कट जाएगा, तो कितना बचेगा thirty minus five plus x का ब्रैकेट और अपॉन में बचा हुआ है टू। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना आ जाएगा एट पॉइंट फाइव, और ये जो ब्रैकेट है इसको मैं थोड़ा नीचे लिखता हूँ एट पॉइंट फाइव, यहाँ पे ये माइनस अंदर जाएगा तो thirty minus five minus x हो जाएगा, और ये जो नीचे वाला टू है इसको मैं मल्टीप्लाई में इधर दे देता हूँ तो साढ़े आठ का दो गुना हो जाएगा सत्रह। तो यहाँ पे कितना आ गया thirty minus five twenty five minus x equal to seventeen, minus x को इधर ले जाऊंगा तो हो जाएगा प्लस का एक्स, सेवनटीन को इधर ले जाऊंगा तो ट्वेंटी फाइव माइनस का सेवनटीन, ये कितना हो गया एक्स इक्वल टू एट। अब अगर x की वैल्यू एट है तो आप इसको यहाँ पे पुट कर देंगे तो एट इधर चले जाएगा, तो y इक्वल टू आपको दिख रहा है कि फिफ्टीन माइनस का एट, यानी कि y इक्वल टू कितना आ चुका है सेवन। और इस तरीके से क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट है। एक अच्छा सवाल है, इसको आप खुद से ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ऐसे सवाल पेपर में आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहती है। तो मैं बोलूँगा कि अच्छे से आप इसको सीख लीजिए और खुद से ज़रूर ट्राई करें। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर टू हुआ। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको इस तरीके से जो डाटा है वो गिवन है, और ये जो डाटा है जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, ये less than cumulative frequency distribution का डाटा है और इसकी मदद से हमको मीडियन एज फाइंड करनी है। अब मैंने आपको पिछले वीडियोस में भी बताया था कि किस तरीके से इस डाटा की मदद से पहले तो हम अपना ग्रुप डाटा बनाएंगे और फिर उसमें से जो अपनी मीडियन क्लास होती है उसकी मदद से हम मीडियन फाइंड करेंगे। आइए हम देखते हैं कि इस डाटा की मदद से पहले हम ग्रुप्ड डाटा कैसे बनाएंगे। तो आप यहाँ से बनाना शुरू कर दो। सबसे पहले लिख दो बिलो ट्वेंटी कितने वाले हैं, तो बिलो ट्वेंटी आपको दिख रहा है कितने लोग हैं, दो। अब बात करते हैं ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव वाले कितने लोग हैं, तो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव वाले कितने हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव से कम छः लोग हैं और ऐसे दो लोग हैं जो ट्वेंटी से भी कम है। तो जब हम ट्वेंटी फाइव से कम वालों को गिनने होंगे तो ये वाले लोग अपने आप काउंट हो चुके होंगे, इसीलिए उनको हमको हटाना पड़ेगा क्योंकि हम ट्वेंटी से बड़े और ट्वेंटी फाइव से छोटों की बात कर रहे हैं। तो ये कितना आ जाएगा six minus two, this is equal to four. इसी तरीके से थर्टी के नीचे की बात करें तो आप बोलो कि थर्टी से नीचे ट्वेंटी फोर हमको दिख रहे हैं, बट ट्वेंटी फोर में से छह ऐसे हैं जो ट्वेंटी फाइव के भी नीचे हैं, बट हमको ट्वेंटी फाइव से बड़े वाले चाहिए, इसीलिए हमने क्या करेंगे ट्वेंटी फोर में से ये जो सिक्स लोग एक्स्ट्रा हैं जो कि ट्वेंटी फाइव से नीचे वाले हैं उनको हटाना पड़ेगा, तो हमारे पास आएगा एटीन, जो कि कौन सी क्लास हो जाएगी ट्वेंटी फाइव से थर्टी वाली। इसी तरीके से हम पूरा डाटा बनाएंगे, थर्टी से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव से फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से फिफ्टी, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी। अब आप अगर लॉजिक समझ रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा कि जैसे हम सी एफ निकालते थे उसका उल्टा हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो 45 में से इस बार हमको क्या माइनस करना पड़ेगा, 24। तो 45 में से 24 माइनस कर देंगे तो ये वाले ग्रुप के आ जाएंगे 21। अगली बार हमको 78 में से 45 माइनस करना पड़ेगा तो ये आप देख रहे हैं कितना आ जाएगा, 33। अगली बार हमको 89 में से 78 माइनस करना पड़ेगा तो ये कितना आ जाएगा, 11। अगली बार हमको 92 में से 89 माइनस करना पड़ेगा तो ये आ जाएगा 3। फिर अगली बार हमको 98 में से 92 माइनस करना पड़ेगा तो वो आ जाएगा 6। और हमको नेक्स्ट में 98, 100 में से 98 माइनस करना पड़ेगा तो ये आ गया है 2। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो ग्रुप्ड डाटा वाली क्लास है वो बन चुकी है और अब हम सी एफ निकाल लेंगे। अब हम क्या निकाल लेंगे, सी एफ। और फिर सी एफ निकालने के बाद आपको पता है कि हमारा मीडियन हम इजीली निकाल सकते हैं। तो सी एफ निकालते हैं आएगा दो, दो और चार छः, छः और अठारह चौबीस, चौबीस और इक्कीस कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, ये हो जाएगा इक्कीस plus forty five, forty five plus thirty three आ जाएगा सेवेंटी एट, सेवेंटी एट और इलेवन यानी कि एट्टी नाइन, और आप देख रहे हैं ये आ जाएगा नाइन्टी टू, ये आ जाएगा नाइन्टी एट, और यहाँ तक पहुँचते पहुँचते हम पहुँच गए हंड्रेड पे। अब ये जो है वो हमारी सी एफ आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो हंड्रेड है वही हमारा एन होता है, तो ये हमारी एन की वैल्यू हो गई। अब एन बाय टू कर देंगे तो वो कितना आ जाएगा फिफ्टी, और फिफ्टी अगर आ गया तो आप बता सकते हैं कि जो फिफ्टी है वो सी एफ में कहाँ पे आएगा, इसके आगे। तो ये जो है थर्टी फाइव से फोर्टी वाली, ये हमारी मीडियन क्लास हो जाएगी, थर्टी फाइव से फोर्टी। अब अगर मीडियन क्लास हमको पता लग गई है तो हम क्या-क्या बता सकते हैं, तो आपको पता है लोअर लिमिट थर्टी फाइव, एच आपको दिख रहा है क्लास साइज पाँच का है, और मीडियन के लिए आपको सी एफ चाहिए जो कि इससे पहले वाली यानी कि इसको बोलेंगे फोर्टी फाइव, और एफ इस क्लास की फ्रीक्वेंसी कितनी है थर्टी थ्री, तो ये हो गया थर्टी थ्री। अब मीडियन के फॉर्मूले में सारी वैल्यूज को पुट कर देंगे, हमारा मीडियन आ जाएगा। मीडियन का फॉर्मूला क्या था, median equal to L plus N by two minus C F upon F multiplied by H. L की वैल्यू आप देख लो thirty five plus N by two यानी कि फिफ्टी माइनस सी एफ यानी कि फोर्टी फाइव अपॉन एफ यानी कि थर्टी थ्री मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि फाइव। तो ये कितना हो गया थर्टी फाइव प्लस ये आएगा फाइव और अपॉन थर्टी थ्री और ये मल्टीप्लाइड में कौन है फाइव, तो ये कितना आ गया thirty five plus twenty five upon thirty three. अब twenty five upon thirty three आपको अलग से करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी फाइव थर्टी थ्री से जब डिवाइड करोगे तो आप देखो शुरुआत में जीरो टाइम जाएगा और फिर पॉइंट लेना शुरू करेंगे तो यहाँ पर टू फिफ्टी लिख देंगे। अब थर्टी थ्री जो है थर्टी थ्री का थ्री टाइम्स नाइन्टी नाइन होगा और ये आ जाएगा थ्री और थ्री सिक्स और सेवन टाइम्स। तो आप देखो सेवन थ्री जा दो सौ दस और इक्कीस, तो ये आ जाएगा दो सौ दस और इक्कीस दो सौ इकतीस, और यहाँ पे आप देख सकते हो बचेगा वन नाइन और एक जीरो अपन मन से ले लेंगे, तो ये आ जाएगा इस बार थर्टी थ्री थ्री ज़ा नाइन्टी नाइन होता है, तो इस बार ये फाइव टाइम्स जाएगा। तो ये लगभग लगभग कितना आ चुका है पॉइंट सेवन फाइव। तो आंसर कितना आ जाएगा thirty five plus zero point seven five, इसीलिए मीडियन की वैल्यू कितनी आ गई thirty five point seven five approximately. ये जो सेवन फाइव है इसको अच्छे से लिख देता हूँ, thirty five point seven five, ये हमारा अप्रोक्स जो है वो क्या है आंसर, और ये हमारा क्या है मीडियन ऑफ दिस डाटा। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हुआ। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में भी हमको इस तरीके से डाटा गिवन है और इस डाटा में हमको 40 पत्तों की जो लेंथ है वो गिवन है और 40 पत्तों की लेंथ जो है वो इस तरीके से क्लासेस में गिवन है। अब यहाँ पर आपको एक दिक्कत देखनी पड़ेगी, वो दिक्कत क्या है कि ये जो क्लास है वो 126 पे खत्म हो रही है और ये क्लास 127 पे शुरू हो रही है। मैंने आपको पहले के वीडियोस में बताया था कि इस तरीके के जो डाटा होता है उसको हम बोलते हैं डिसकंटिन्यूअस डाटा, और पहले के वीडियोस में आपको बताया था मैंने कि डिसकंटिन्यूअस को कैसे हम कंटिन्यूअस में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए आप सवाल में नीचे उसने आपको हिंट भी दी है कि आपको इस डाटा को कंटिन्यूअस क्लास में बदलना पड़ेगा, क्योंकि जो मीडियन का फॉर्मूला हमने पढ़ा है वो कंटिन्यूअस क्लास के लिए ही है। इसीलिए सबसे पहले हम ये जो डाटा है इसकी जब क्लास बनाएंगे तो इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे किस में, कंटिन्यूअस क्लास में। और उसके लिए क्या करना पड़ता है, पॉइंट फाइव इसको दे दो और इसको भी दे दो, तो ये कितना आ जाएगा one one seven point five से one twenty six point five. ये सब मैं पहले के वीडियो में सिखा चुका हूँ। यहाँ पे आ जाएगा one twenty six point five से लेके one thirty five point five, फिर one thirty five point five से लेके one forty four point five, फिर one forty four point five से लेके one fifty three point five, one fifty three point five से लेके one sixty two point five, one sixty two point five से लेके one seventy one point five और one seventy one point five से लेके one eighty point five. अब फटाफट से हम अपनी जो क्लासेस की फ्रीक्वेंसी है वो और फिल कर देंगे, और उसके बाद तो नॉर्मल तरीके से जैसे हम अपना मीन मीडियन निकालते थे वही निकाल देंगे। तीन पाँच नौ बारह पाँच चार दो। अब हम इसको हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत अब हमको बची नहीं। फटाफट से हम आपको सी एफ निकालना शुरू कर देंगे, क्योंकि मीडियन के लिए सी एफ चाहिए रहता है। ये कितना आएगा, तीन, तीन और पाँच आठ, आठ और नौ सत्रह, सत्रह और बारह ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन और फाइव थर्टी फोर, थर्टी फोर और फोर थर्टी एट, और ये कितना हो जाएगा फोर्टी।
और यहाँ से हम बोल सकते हैं ये हमारा एन है, तो अगर एन हमारा 40 है तो हमारा एन बाई टू कितना आ जाएगा, N by two will be twenty, और 20 आप देख सकते हैं कि इससे ज़्यादा है और इससे पहले है, इसीलिए हमारा जो मीडियन क्लास है वो हो जाएगा ये वाला, और इसको हम लिखेंगे ये हमारा मीडियन क्लास है 144.5 से लेके 153.5 तक। मीडियन क्लास मिल गया तो हम काफ़ी सारी बातें लिख सकते हैं, जैसे कि हमारी लोअर लिमिट कितनी हो जाएगी 144.5 और हमारा एच क्लास साइज कितना है तो 144.5 से आप यहाँ तक जाएंगे तो कितना आ रहा है, 10 तो नहीं आएगा, कम आएगा 9, तो एच की वैल्यू आ रही है 9। आप देख सकते हैं किस तरीके से ये आया। उसके बाद अगर मैं बात करूं सी एफ की, तो सी एफ जो है ये वाली वैल्यू सी एफ होती है, मैं आपको बता चुका हूं पहले। और इसके बाद एफ मीडियन क्लास की फ्रीक्वेंसी जो है वो ये है 12, तो यहाँ पे हमने लिख दिया 12। फटाफट से मीडियन का फॉर्मूला लिख देते हैं, median equal to L plus N by two minus C F upon F multiplied by H. अब यहाँ पे एल की वैल्यू कितनी है तो हम लिख देंगे 144.5 प्लस एन बाई टू मुझे दिख रहा है 20 माइनस सी एफ यानी कि 17 अपॉन एफ यानी कि 12 मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि 9। सॉल्व कर लेते हैं, 144.5 plus three upon twelve multiplied by nine, तो ये इससे कट जाएगा थ्री फोर जार, तो ये हो जाएगा 144.5 प्लस नाइन बाय फोर, तो ये इससे जाएगा टू टाइम्स वन बचेगा तो ये हो जाएगा पॉइंट टू फाइव, तो ये आ गया है 146 और point seven five is our median of this answer. इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। इसमें बस आपको ये चीज़ का ध्यान देना था कि कैसे हमको कंटिन्यूअस डाटा ही चाहिए, डिसकंटिन्यूअस से हमको आंसर लाने में दिक्कत होती है, क्योंकि जो फॉर्मूला है मीडियन का वो कंटिन्यूअस डाटा के लिए है और कैसे लाना है वो आप सीख चुके हैं। तो अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको इस तरीके से life time of 400 neon lamps दिया है और इस डाटा की हमको मीडियन लाइफ टाइम बतानी है। तो फटाफट से हम हर बार की तरह अपनी क्लासेस बना लेंगे। अब मीडियन निकालना है तो आपको पता है कि सी एफ तो निकालना ही पड़ेगा। फोर्टीन, फोर्टीन प्लस फिफ्टी सिक्स जो है वो आ जाएगा सेवेंटी, सेवेंटी और सिक्सटी वन थर्टी, वन थर्टी और एट्टी दो सौ दस, तो ये आ जाएगा दो सौ सोलह, दो सौ सोलह और चार दो सौ बीस और सत्तर टू नाइन्टी, टू नाइन्टी में ये गया सिक्सटी तो थ्री फिफ्टी टू और फोर्टी जो है वो आ जाएगा, ये टोटल हो गया चार सौ। तो ये हमारा हो गया एन, और अगर एन आपको पता है तो एन बाई टू कितना हो जाता है दो सौ। अब दो सौ अगर है तो आप इजीली बता सकते हैं कि दो सौ तो इससे ज़्यादा आएगा और इससे कम, इसीलिए ये, ये जो क्लास है वो हमारी मीडियन क्लास हो गई। तो हम लिखेंगे कि मीडियन क्लास जो है वो कौन सी है, तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार वाली। तो एल आप बता सकते हैं कितना हो जाएगा, lower class of median class, तो लोअर लिमिट जो है वो तीन हज़ार की है। फिर एच आप बता सकते हैं गैप कितने का दिख रहा है, पाँच सौ का। फिर सी एफ, सी एफ आपको बताना रहता है, तो ये जो वैल्यू आती है वो सी एफ आती है, वो हो जाएगी वन थर्टी। और एफ फ्रीक्वेंसी इसी क्लास की फ्रीक्वेंसी यानी कि एट्टी सिक्स। फटाफट से सारी वैल्यूज को हम फॉर्मूले में पुट कर देंगे। अब तक तो आप फॉर्मूला सीख चुके होंगे, मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख देता हूँ। तो मीडियन इक्वल टू कितना आ जाएगा, एल यानी कि एल आपको दिख रहा है तीन हज़ार प्लस एन बाय टू यानी कि दो सौ माइनस सी एफ यानी कि वन थर्टी अपॉन एफ यानी कि eighty six multiplied by H यानी कि फाइव हंड्रेड। अब फटाफट इसको सॉल्व कर लेंगे, तीन हज़ार प्लस ये कितना आ गया सेवेंटी ऊपर और एट्टी सिक्स नीचे, और फाइव हंड्रेड को मैं फाइव हंड्रेड की जगह कितना लिखना चाहूँगा, टू अपॉन टू, जिससे कि ऊपर जो है वो थाउजेंड बन जाएगा। ये कितना आ गया थ्री थाउजेंड प्लस ये कितना आ गया, इससे ये कट जाएगा सेवेंटी जो है वो थर्टी फाइव टाइम्स कट जाएगा, तो ये आ गया थर्टी फाइव और ये आ गया थर्टी फाइव इंटू थाउजेंड यानी कि thirty five thousand upon eighty six. अब ये जो एट्टी सिक्स है इसको हम इसमें डिवाइड दे देंगे, तो फटाफट से कर देते हैं three five zero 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 divide by eighty six, तो ये कितना आ जाएगा एट्टी सिक्स से जब आप काटोगे तो ये चार बार जाएगा, बिल्कुल चार बार जाएगा, तो चार का अस्सी में जाएगा तो तीन सौ बीस और चौबीस, तीन सौ बीस और चौबीस तीन सौ चवालीस, यहाँ पे आएगा सिक्स जीरो, तो जीरो टाइम जाएगा क्योंकि ये तो उससे छोटा है, फिर हम एक जीरो और उतार लेंगे तो ये जाएगा फाइव टाइम्स, तो ये आ जाएगा चार सौ और तीस यानी कि चार सौ, फाइव टाइम्स नहीं ज़्यादा जाएगा। अब ये जाएगा, देखिए एट जो है वो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, तो हम सेवन टाइम्स लेके देखते हैं, तो सेवन से जब आप करेंगे पाँच सौ साठ और बयालीस, तो ये सेवन से थोड़ा ऊपर जा रहा है, इसीलिए हमको सिक्स टाइम लेना पड़ेगा। तो सिक्स एट जा फोर्टी एट, तो चार सौ अस्सी और छत्तीस, ये आ जाएगा पाँच सौ सोलह, पाँच सौ सोलह। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कितना बन जाएगा, एट्टी फोर, और अब पॉइंट लगाएंगे और एक जीरो ले लेंगे, तो यहाँ पर ये नाइन टाइम्स चले जाएगा, तो ये वैल्यू लगभग four zero six point nine आएगी, तो ये कितना आ जाएगा three thousand plus four zero six point nine. तो हमारा आंसर कितना आता दिख रहा है, वो हमको दिख रहा है three thousand Four hundred and six point nine जो है इसका क्या हो जाएगा, मीडियन ऑफ डाटा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हुआ। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें बस आपको कैलकुलेशन करनी थी, बाकी कुछ नया इसमें सीखने लायक नहीं था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम ट्राई करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में इस तरीके से आपको डाटा दिया है जिसमें बोल रहा है कि 100 जो सरनेम्स हैं उनको रेंडमली एक टेलीफोन डायरेक्टरी में से पिक गया, पिक किया गया और फिर उसमें देखा गया कि उनके सरनेम में कितने इंग्लिश के अल्फाबेट्स हैं। इस तरीके से डाटा आपके सामने है। तो हमको जो इस क्लास का मीन और मीडियन बताना है और मॉडल साइज भी बताना है, यानी कि हमको इस सवाल में तीनों चीजें बतानी है। तो सबसे पहले हम मीडियन की बात कर लेते हैं। मीडियन के लिए आपको पता है कि आपको सी एफ बताना पड़ेगा। तो सी एफ जो है यहाँ पर कितना आ जाएगा, छः, छः और तीस छत्तीस और चालीस सेवेंटी सिक्स और सोलह नाइन्टी टू और नाइन्टी सिक्स यहाँ पे आ जाएगा और ये हो जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ से एन बराबर आपको दिख गया हंड्रेड, तो एन बाय टू कितना हो जाएगा फिफ्टी, और एन बाय टू फिफ्टी है तो वो आप बता सकते हैं कि कहाँ पर आएगा। फिफ्टी जो है वो इससे ज़्यादा है और इससे कम है, इसीलिए ये जो है वो हमारी क्या हो गई मीडियन क्लास। तो मीडियन क्लास जैसे ही आपको पता लगती है तो आप बहुत सारी बातें बता सकते हैं, जैसे कि उसका लोअर लिमिट क्या है सात, क्लास साइज मुझे दिख रहा है तीन का है, और सी एफ ये वाली जो वैल्यू आती है वो सी एफ कहलाती है थर्टी सिक्स, और जो एफ है वो इस वाली क्लास की फ्रिक्वेंसी यानी कि चालीस। और इसके अलावा कुछ चाहिए क्या? जी नहीं। अब मीडियन के फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे तो मीडियन इक्वल टू एल यानी कि, अ, seven plus N by two यानी कि फिफ्टी माइनस सी एफ यानी कि थर्टी सिक्स अपॉन एफ यानी कि फोर्टी मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि थ्री। फटाफट से सॉल्व कर देंगे। सेवन प्लस ये कितना आ जाएगा, अ, चौदह अपॉन चालीस मल्टीप्लाइड बाय थ्री, तो ये इससे कट जाएगा सेवन और इससे कट जाएगा ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया है seven plus twenty one upon twenty, तो ये कितना आ गया सेवन प्लस ये आएगा one point one by two होता है तो ये आ जाएगा जीरो फाइव, तो ये आ गया है एट पॉइंट जीरो फाइव। ये हमारा क्या निकल के आया मीडियन। चलिए तो ये हुआ मीडियन। अब हम बात करते हैं मोड की। तो मोड कैसे निकालेंगे, आपको पता है कि ये जो फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज़्यादा रिपीट हो रही है, इसीलिए ये हमारी क्या हो गई मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास जो है इस बार कितनी है सात से दस, तो एल वापस से कितना आएगा सात, एच कितना आएगा हमारे पास तीन का। और आपको पता है मैंने वीडियो में बताया था कि जो मॉडल क्लास की फ्रीक्वेंसी उसको हम बोलते हैं एफ वन, इससे पहले वाली को एफ जीरो और इससे बाद वाली को एफ टू। अब मोड का जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था वो क्या था कि mode equal to L plus A upon A plus B multiplied by H. यहाँ पे ए क्या था, इन दोनों का डिफरेंस यानी कि 10, ये हो गया ए, और इन दोनों का डिफरेंस यानी कि 24, ये हो गया हमारा बी। सारी वैल्यूज पुट कर देते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा एल यानी कि 7 प्लस ए यानी कि 10 अपॉन 10 प्लस बी यानी कि 24 मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि 3। ये कितना आ गया 7 प्लस 10 इंटू तीन अपॉन नीचे कितना आ गया 34। तो ये कितना आ गया 7 प्लस थर्टी अपॉन थर्टी फोर। इसको काट देंगे आएगा 15 और नीचे आएगा 17। 17 को जब हम 15 17 को डिवाइड करेगा तो आंसर कितना आएगा फटाफट से चेक कर लेते हैं। देखिए पहली बार में तो नहीं जाएगा तो जीरो लेना पड़ेगा, पॉइंट लेंगे यहाँ पे जीरो आ जाएगा। अब 17 जो है यहाँ पे जाना चाहिए 8 टाइम्स, तो 80 और 56 यानी कि यहाँ पे आएगा 136, यहाँ पे आ गया 14 और फिर एक जीरो और लेंगे तो ये वापस से 8 टाइम्स ही चले जाएगा। तो पॉइंट एट एट ये जो वैल्यू है वो आ चुकी है, 7 में जुड़ जाएगी तो seven plus zero point eight eight, इसीलिए मोड जो है इस डाटा का कितना आ जाएगा 7.88। इस तरीके से मोड निकाल लिया है। फटाफट से हम एक बार मीन और निकाल लेते हैं जिससे कि तीनों चीजें हो जाएंगी। मीन के लिए आपको पता है कि हमको एक्स आई यानी कि क्लास मार्क निकालना पड़ेगा। अब आप 1 से 4 के बीच में क्लास मार्क निकालेंगे, वो कैसे निकालेंगे, वन प्लस फोर बाय टू, तो वो कितना आ जाएगा 2.5। तो यहाँ पे क्लास मार्क आ गया 2.5। इसकी बात करेंगे तो वो कैसे निकालेंगे, चार प्लस सात बाय टू यानी कि ग्यारह बाय दो, जो कि कितना हो जाएगा साढ़े पाँच। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 5.5। अब 3 के गैप में इसको चलने दो तो ये आ जाएगा 8.5, ये आ जाएगा 11.5, ये आ जाएगा 14.5 और ये आ जाएगा 17.5। ये हुआ हमारा क्लास मार्क। अब हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि हम किस वाले मेथड से इसका जो मीन है वो निकालना चाहेंगे। मुझे दिख रहा है कि मैं वापस से स्टेप डेविएशन ही ट्राई करूंगा क्योंकि मुझे सबसे आसान वही लगता है। हम क्या करते हैं, इसको अपना मान लेते हैं ए। अगर ये हमारा ए है और हम एच किसको मानेंगे, तो अब देखो मुझे तीन तीन का गैप दिख रहा है तो मैं एच किसको लेना चाहूंगा, 3 को। एच मैंने ले लिया 3 को, तो यहाँ पे एच बराबर 3 हो चुका है और ए बराबर हो चुका है 11.5। तो यू आई बराबर कितना होता है, X I minus A upon H. जब आप यहाँ पे 2.5 में से 11.5 माइनस करोगे तो वो आएगा 9 माइनस का, और उसके बाद माइनस के 9 को आप 3 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पे आएगा माइनस का 3। यहाँ पर आप इसको माइनस करके देखो आएगा माइनस का 6 और उसको डिवाइड करोगे 3 से तो माइनस का 2, माइनस का 1, 0, प्लस का 1 और प्लस का 2। ये तो हुआ हमारा यू आई। अब हमको यू आई एफ आई भी निकालना पड़ेगा, वो कितना आ रहा है फटाफट से देख लेते हैं। U I F I minus तीन का इंटू इसमें तो माइनस अठारह, माइनस दो का इंटू इसमें तो माइनस का सिक्सटी, माइनस वन का इंटू इसमें तो ये आ गया माइनस का फोर्टी, जीरो का इंटू इसमें तो ये आ गया जीरो, वन का इंटू इसमें तो ये आ गया फोर, फोर का इंटू इसमें तो आ गया एट। अब sigma F I U I हमको निकालना पड़ेगा तो वो निकाल लेते हैं, और सिग्मा एफ आई भी हमको निकालना पड़ेगा तो वो भी हम निकाल लेते हैं। ये कितना आ रहा है, चालीस और तीस सत्तर, सत्तर और दस अस्सी, अस्सी और बीस सौ। इसकी वैल्यू कितनी आएगी, तो ये आ गया आठ और चार बारह, बारह जो है वो इसमें से कटेगा तो माइनस का छः बचेगा, माइनस का छः, ये आ गया माइनस का सौ और माइनस का छः यानी कि माइनस का वन जीरो सिक्स। अब असली एक्स बार निकालने के लिए आपको पता है कि पहले नकली निकालना पड़ता है, क्योंकि मैंने अपने वीडियो में आपको इसी तरीके से सिखाया हुआ था। नकली एक्स बार कितना आएगा, तो sigma F I U I upon sigma F I यानी कि माइनस का one zero six upon hundred. तो ये जो वैल्यू है उसको हम यहाँ पे पुट कर देंगे। असली एक्स बार कैसे आएगा, तो जो एक्स आई के साथ किया है उसका उल्टा यहाँ पे कर दो, यानी मल्टीप्लाई बाय एच प्लस का ए। एक्स एन बार की वैल्यू पुट कर देंगे minus one zero six upon hundred multiplied by H यानी कि थ्री प्लस ए यानी कि इलेवन पॉइंट फाइव। अब इसको हम वैल्यू पुट कर दी है तो कैलकुलेट कर लेंगे। ये आप देखिए कि वन पॉइंट जीरो सिक्स हो जाएगा, तो जब वन पॉइंट जीरो सिक्स को आप तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का थ्री पॉइंट वन एट, और इसमें से आपको इलेवन पॉइंट फाइव ऐड करना है। तो इलेवन पॉइंट फाइव में को हम इलेवन पॉइंट फाइव जीरो लिख सकते हैं और थ्री पॉइंट वन एट माइनस करना है। तो आप बताओ फिफ्टी में से एटीन जाएगा तो कितना बचेगा, थर्टी टू, और इलेवन में से थ्री जाएगा तो एट, तो इसीलिए ये कितना आ गया है एट पॉइंट थ्री टू। ये हमारा क्या है, मीन ऑफ दिस डाटा। तो इस तरीके से आपने देखा कि कैसे हमने मीन, मीडियन और मोड तीनों निकाले हैं, जो कि हम पहले वाले क्वेश्चन में भी निकाल चुके थे। सेम तरीके से कैलकुलेशन करनी रहती है, आपको तीनों ही निकालना आने चाहिए। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और फिर ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमको तीस स्टूडेंट्स का डाटा गिवन है, उनका वेट गिवन है, हमको सिर्फ और सिर्फ उनका मीडियन वेट निकालना है। फटाफट से डायरेक्ट इस बार कर देता हूँ। सी एफ निकाल लेंगे, दो तीन पाँच और आठ तेरह और छः उन्नीस और छः पच्चीस और तीन अट्ठाईस और दो तीस। तो एन अगर तीस है तो एन बाई टू कितना हो जाएगा, फिफ्टीन, और अगर एन बाई टू फिफ्टीन है तो आपको मीडियन क्लास दिख जानी चाहिए जो कि इससे ऊपर है और इससे पहले है। तो ये जो है वो हमारी क्या हो गई, मीडियन क्लास। तो मीडियन क्लास फटाफट से कितनी आ गई है, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी। तो हमारा एल कितना हो जाएगा, फिफ्टी फाइव, एच मुझे दिख रहा है पाँच का, सी एफ जो ये वाली वैल्यू है वो होती है सी एफ तो थर्टीन, और एफ बराबर ये हो जाएगा सिक्स। और मीडियन की वैल्यू कैसे निकालते हैं तो मैं आपको बता चुका हूँ, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दूंगा, median equal to L plus C F. तो एल कितना है fifty five plus N by two यानी कि पंद्रह माइनस सी एफ यानी कि तेरह अपॉन एफ यानी कि सिक्स मल्टीप्लाइड बाय एच यानी कि पाँच। फटाफट से इसको सॉल्व कर देंगे, fifty five प्लस ये कितना आ गया दो बाय छः मल्टीप्लाइड बाय फाइव, ये हो जाएगा वन बाय थ्री, तो ये आ गया fifty five plus five by three, five by three होता है वन पॉइंट सिक्स सिक्स, तो fifty five plus one point six six this is equal to fifty six point six six K G इनका मीडियन वेट है। इस तरीके से ये क्वेश्चन खत्म हुआ, ये एक्सरसाइज खत्म हुई। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आई होगी। तो ये था एक्सरसाइज 14.3 का वीडियो, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो व्हाट्सएप चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, जिससे कि सारी की सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको वीडियो से कुछ सीखने मिला है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, जिससे कि उनकी भी मैथ्स काफ़ी स्ट्रांग हो जाएगी। अगर आपको कोई डाउट आता है या आपको मुझसे कोई बात करनी है तो आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल और इंस्टाग्राम की दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इस तरीके से आज का वीडियो होता है ख़त्म। आज के वीडियो के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।